मूली के पत्ते अक्सर हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मूली के पत्ते मूली से कहीं ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इन पत्तों में iron, calcium, folic acid, phosphorus और फाइबर पाया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप सैलेड्स हो या कच्चे ही मूली के पत्ते खाते हैं तो ये आपके खाना को पचाने में मदद देता है और जिन लोगों को कब्ज की समस्या है, गैस बनती है, उससे भी राहत देता है। इसलिए किसी न किसी बहाने से मूली के पत्तों का इस्तेमाल हमें करते रहना चाहिए, चाहे आप इसकी सब्जी भी बना सकते हैं या सलाद के रूप में भी इसको खा सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए झटपट मूली के पत्तों से बनने वाला टेस्टी और हेल्दी नाश्ता की रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसे आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं या दोपहर की हल्की फुल्की भूख में भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल फ्रेश मूली के पत्ते लिए हैं, तो मैंने दो मूली के पत्ते ले लिए हैं। इसको हम क्या करेंगे, एक एक इसके डंठल को निकालते जाएंगे और पत्तियों को हम अलग निकाल लेंगे। और ये जो आपको स्टिक जैसी दिख रही है, इसको आपको अलग कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने जितनी भी पत्तियां पत्तियां थी उनको अलग निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन पत्तियों को हमें बिल्कुल बारीक काटना है। तो उससे पहले आप इनको धो करके रख लीजिएगा। मैंने इनको काफ़ी देर पहले धो करके रख लिया था, तो ये काफ़ी अच्छे से सूख भी गए हैं पत्ते। तो आप इनको धो करके ही इस्तेमाल करिएगा। अब हम इन मूली की पत्तियों को खूब बारीक बारीक, जितना पॉसिबल हो सके आप उतना बारीक इसको काट लीजिएगा। तो चलिए हम सभी पत्तियों को इसी तरह से बारीक कट कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने सभी पत्तियों को बारीक बारीक काट लिया है। अब हम एक मूली को भी साथ में कद्दूकस कर लेते हैं। मूली के पत्ते हमने दो मूलियों के लिए थे, मूली हमने सिर्फ एक ली है, तो इसको भी हम कद्दूकस कर लेंगे। हम अलग से एक मिक्सिंग बोल में एक कप बेसन डालेंगे। साथ में इसमें हम डालेंगे थोड़े से जीरा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस एक चौथाई चम्मच के लगभग हमने जीरा लिए हैं। थोड़ी सी हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। साथ में ही हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल ज़रा सा गरम मसाला, इससे थोड़ा सा अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। साथ में ही हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। और इसमें अभी हमने एक चीज़ ऐड नहीं की है, वो है हरी मिर्च, तो हरी मिर्च भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम घोल तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं हमने बेसन का पतला सा घोल बना करके तैयार कर लिया है। अब हम इसमें कद्दूकस की हुई मूली डालेंगे। साथ में ही जो मूली के पत्ते थे उनको हम डालेंगे, लेकिन मूली के पत्तों को आपको इकट्ठा नहीं डालना है, एक एक मुट्ठी भर करके डालते जाना है और इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है। इससे क्या होगा, जब आप इसको लगातार चलाते जाएंगे तो ये जो पत्ते हैं ये एकदम बैठते जाएंगे और जो हमारा पेस्ट है वो थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा। तो देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा करके पत्तों को डालती जा रही हूँ और ये सॉफ्ट पड़ते जा रहे हैं, अच्छे से घोल में मिक्स होते जा रहे हैं।
तो लीजिए, हमने बेसन का जो घोल है बना करके रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कुछ इतना पतला हमें इसको रखना है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक तवा रखा है। तवा को हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। तवा मीडियम गरम है। अब हमने जो बेसन का घोल बना करके रखा हुआ है मूली के पत्तों वाला, इसको हम चमचे की मदद से एक या दो चमचे डालेंगे और इसको हम अच्छे से फैला देंगे। तो इसको आपको बहुत ज़्यादा मोटा-मोटा नहीं फैलाना है, थोड़ा सा आपको पतला ही रखना है। तो इसको हम बिल्कुल गोल शेप देते हुए चारों तरफ से अच्छे से फैला लेते हैं। अब हम इसको लिड या प्लेट से ढक देंगे और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक नीचे की तरफ सिकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं और ये देखिए ऊपर की तरफ बिल्कुल जो पेस्ट था बेसन का वो ड्राई हो चुका है। थोड़ा सा ऑयल से हम ग्रीस कर देते हैं ऊपर की तरफ भी। अगर आप ऑयल नहीं खाते तो स्किप कर दीजिएगा। अब हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसको हम एक से डेढ़ मिनट तक नीचे की तरफ भी अच्छे से हम सिकने देंगे। तो दूसरी साइड इसको पकने में बिल्कुल भी टाइमिंग नहीं लगनी है। तो इसको हमने नीचे की तरफ भी अच्छे से सेक लिया है। तो एक बार हम इसको और पलट लेते हैं। तो लीजिए, रेडी है हमारा मूली के पत्तों का बहुत ही टेस्टी और healthy nashta. इसे आप मूली के पत्तों के चीले भी बोल सकते हैं। फिर से हम जल्दी से ऑयल से ग्रीसिंग कर लेते हैं तवे को। तो बिल्कुल देख सकते हैं दो बूंद तेल ही लगना है, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। और फिर से हम अपना एक चीला फैला करके रेडी कर लेते हैं। सेम प्रोसेस में इसको भी हम ढक करके नीचे की तरफ अच्छे से पका लेंगे और इसको पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से सिकने देंगे। इसी तरह से हम अपने सारे मूली के पत्तों के चीले बना करके रेडी कर लेते हैं। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म मूली के पत्तों के टेस्टी चीले। बहुत ही हेल्दी हैं और एकदम नरम नरम होते हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट सॉफ्ट ये बने हैं। तो आप इनको रोल करके भी रख सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद हो। और काफ़ी समय तक इसी तरह से ये सॉफ्ट रहते हैं। तो आप इन्हें चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, चटनी के साथ या टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।